स्वागत है आपका india tv में। मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। बात RSS की, जिस RSS को लेकर विरोधी बार बार सवाल उठाते हैं, उसमें हर साल 1 लाख लोगों की एंट्री होती है। हर साल 1 लाख नए स्वयंसेवक बनते हैं। लेकिन ये स्वयंसेवक कहां से आते हैं, संघ में कैसे शामिल होते हैं, इसकी जानकारी बहुत कम लोगों के पास है। कुछ लोग आरोप लगाते हैं कि RSS एक Closed Book है, वो अपने अंदर की बातें शेयर नहीं करता है, वो चुपचाप एक एजेंडा चलाता है। सच क्या है यह जानना जरूरी है। RSS की सीक्रेट फोर्स क्या है, स्वयंसेवक बनने का सिलेबस क्या है, भविष्य के भागवत कौन है, यह रिपोर्ट देखकर पूरी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। आप भी देखिए।
हस्ते सदा वत्सले मातृभूमे त्वया हिन्दुभूमे सुखं वर्धितोऽहम्। श्रुतां चैव यत्कण्टकाकीर्णमार्गं स्वयं स्वीकृतं न सुगं कारयेत्।
संघ पर सवाल उठाना आसान है, लेकिन उसे समझना उतना ही कठिन है। संघ है क्या? संघ का सीक्रेट क्या है? यह सिर्फ इन तस्वीरों से समझा जा सकता है। किसी चीज को समझना हो तो उसकी सबसे बेसिक यूनिट से समझा जा सकता है। RSS पर भी यह फॉर्मूला फिट बैठता है। RSS की सबसे छोटी यूनिट को स्वयंसेवक कहते हैं, यानी जिस संगठन को सर संघ चालक हेड करते हैं उसकी हायरार्की में सबसे छोटी यूनिट स्वयंसेवक होती है। लेकिन उससे पहले आते हैं शिशु स्वयंसेवक, बाल स्वयंसेवक और तरुण स्वयंसेवक। संघ के विरोधी ये पूछ सकते हैं कि संघ में इतने छोटे छोटे बच्चों का क्या काम? जवाब संघ प्रमुख के शब्दों में।
मोस्ट डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन आपको देखनी है तो आप संघ में आइए। यहाँ स्वयंसेवक पर किसी भी प्रकार का अंकुश नहीं है, केवल हमने जो संस्कार और विवेक उसको दिया है वो उसको चलाता है। हम उनको बुलाते हैं, उनकी शारीरिक, बौद्धिक, मानसिक उन्नति हो ऐसा प्रयास करते हैं, और कुछ योग्यता आने के बाद उनको अपने रुचि के कार्य में सहभागी होने की छूट है। कहाँ जाना हम नहीं बताते, वो कहीं भी जा सकते हैं।
संघ प्रमुख जो बात कहते हैं संघ की शाखा में वो नजर भी आती है, जहां नौजवान ही नहीं छोटे छोटे बच्चे पूरे अनुशासन के साथ मौजूद होते हैं। बच्चों के लिए कोई अलग शाखा नहीं होती, लेकिन इन बच्चों की उम्र क्या हो, किस उम्र में इन्हें शाखा में बुलाया जाए, इसका जिक्र RSS से जुड़ी एक किताब में मिलता है। नाम है the brotherhood in saffron.
किताब के राइटर वॉल्टर के एंडरसन और श्रीधर डी डामले लिखते हैं, हर शाखा में 4 तरह की एज ग्रुप के लोग होते हैं। शिशु स्वयंसेवक 6 से 10 साल तक, बाल स्वयंसेवक 10 से 14 साल तक, तरुण स्वयंसेवक 14 से 28 साल तक, 28 साल से ज्यादा को प्रौढ़ स्वयंसेवक माना जाता है। RSS पर 40 से ज्यादा किताब लिखने वाले दिलीप देवधर कहते हैं, यही बच्चे संघ और उसकी शाखा की सबसे बड़ी ताकत हैं।
मैं संघ विरोधकों को एक बात बतलाऊंगा कि संघ की सीक्रेट क्या है, संघ का आत्मा कहाँ है, तो संघ की शक्ति कहाँ है। तो संघ की शक्ति शिशु, बाल, किशोर, इन पर टारगेट करने की, उन पर संस्कार करने की, उन पर राष्ट्रभक्ति का उनको संस्कार करके पढ़ाई देके उनको डेवलप करने की। यही शिशु जब बड़ा होता है तो बाल होता है, और बड़ा होता है किशोर होता है, किशोर का तरुण होता है, तरुण का प्रौढ़ होता है, और 98 इयर्स का भी संघ स्वयंसेवक आपको जो दिखता है 6 साल से 98, इसका रीजन ही संघ का टारगेट ऑडियंस शिशु और बाल इसमें है।
अब सवाल यह है कि RSS का फोकस बच्चों पर क्यों है? इसका जवाब संघ के इतिहास में मिलता है। आज से 97 साल पहले 27 सितंबर को विजयदशमी के दिन डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार के घर पर कोई 15 से 17 लोग जमा हुए और उसी दिन संघ की स्थापना का अनाउंसमेंट हो गया। लेकिन ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि जो लोग उस दिन इकट्ठा हुए उसमें स्टूडेंट्स ज्यादा थे।
डॉक्टर हेडगेवार ने ये सारे प्रयोग पहले कर लिए थे। वो प्रतिभा उनकी अलौकिक थी, उनका जीवन बड़ा गहरा था, लेकिन संघ स्थापना की घोषणा करने के अलावा उन्होंने दूसरा कुछ नहीं किया। घोषित कर दिया, आज से संपूर्ण हिंदू समाज को संगठित करने वाला यह संघ प्रारंभ हुआ है, ऐसा बोला और बैठक समाप्त हो गई। तो फिर साथी आ गए कि अच्छा शुरू हुआ, करना क्या है? तो करना क्या है तो तय करो, साथ में बैठो, आगे क्या करना तय करो। उस दिन हमारी शाखा नहीं शुरू हुई, ये शाखा बात की बात है। ये संघ पहले बैठकों के रूप में, तो ऐसा करेंगे, मास में एक बार बैठक करेंगे। अब मास की बैठक का अनुभव ऐसा आया कि पहले 2-4 बैठकों में तो लोग आए, बाद में बुलाना पड़ा, बाद में बुलाने पर भी नहीं आना शुरू हुआ।
तो लोगों ने कहा कि ये मास का नहीं, साप्ताहिक करते, आदत रहेगी। फिर दैनिक पर आ गए और दैनिक बैठकें होने लगी कमरे के अंदर, चर्चा उसमें। लेकिन संघ में जो आए उस समय लोग, वो सब जवान लोग थे, विद्यार्थी थे, बालक थे, किशोर थे, तरुण थे। कमाने वाले लोग तो बहुत ही थोड़े थे। डॉक्टर हेडगेवार स्वयं उस समय 35 साल की आयु में थे।
नागपुर के महाल इलाके में डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार का ये वही घर है जहां संघ की शुरुआत हुई। संघ को करीब से जानने वाले लोग और संघ पर किताब लिखने वाले कई हिस्टोरियंस कहते हैं डॉक्टर हेडगेवार उस वक्त बच्चों से घिरे रहते थे, उनके साथ खेलकूद करते थे, एक्सरसाइज करते थे और खूब सारा वक्त बिताते थे। उनका फोकस बिल्कुल क्लियर था कि जिस ऑर्गेनाइजेशन को उन्होंने खड़ा किया है उसे यूथ फोर्स ही आगे बढ़ाएगी, लेकिन कुछ लोग इसका मजाक बनाते थे।
उस समय डॉक्टर हेडगेवार जी ने जो लोग जमा किए तो उनके साथ में बाल लोगों की बहुत बड़ी टीम रहती थी। उनको काफ़ी समय सीनियर लोग हंसते भी थे कि ये क्या बच्चों का गेम लगा के रखा है, उनके साथ सिनेमा क्या जाते, उनके साथ कबड्डी क्या खेलते, उनके साथ अखाड़ा क्या जाते। किंतु बात के जो बाला साहब देवरस जो सरसंघ चालक बने, उनसे लेके संघ की मेजॉरिटी टीम बाल स्वयंसेवक इस नाते ही हेडगेवार जी ने जमा की। तो संघ का बाल शिशु यहाँ आत्मा है। और आज सातवें सरसंघ चालक मोहन जी भागवत आज है 98 इयर्स में। तो संघ की 7 पीढ़ियां ये 98 इयर्स में संघ के लिए काम कर चुकी है।
RSS की स्ट्रेटजी बिल्कुल क्लियर है। जिन नौजवानों को देश का ड्राइविंग फोर्स माना जाता है उनमें वो बचपन से ही संघ के संस्कार डालने की कोशिश करता है। इसीलिए कई बार ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं जिनमें छोटे छोटे बच्चे भी संघ के उत्सव में नजर आते हैं।
जिस कवि की कल्पना में जिंदगी हो प्रेम गीत, उस कवि को आज तुम नकार दो।
ये तो शिशु स्वयंसेवक हैं जो 9 या 10 साल से कम उम्र के होते हैं और शाखा के प्रोग्राम्स में ही दिखते हैं। लेकिन संघ की शाखा में बाल स्वयंसेवकों की मौजूदगी अच्छी खासी होती है। इनकी ट्रेनिंग के लिए भी खास तरीके का इंतजाम होता है। अपनी किताब the brotherhood in saffron में वॉल्टर के एंडरसन और श्रीधर डी डामले बताते हैं, RSS स्वयंसेवक तैयार करने के लिए कई तरह के कैंप चलाता है। इसका मकसद होता है बच्चों में संघ का संस्कार देना और उनमें आपसी एकजुटता की भावना पैदा करना। देश में हर वक्त कहीं ना कहीं संघ का कोई ना कोई कैंप चलता रहता है।
संघ में बच्चों के लिए जो ट्रेनिंग कैंप होते हैं उसमें पथ संचलन, ड्रिल, दंड युद्ध और घोष वाद्य सिखाया जाता है। बाल स्वयंसेवकों की ये ट्रेनिंग 7 दिन की होती है, लेकिन इसके बाद दो खास तरह की ट्रेनिंग होती है जिसकी चर्चा अक्सर होती है। ओटीसी यानी ऑफिसर ट्रेनिंग कैंप और आईटीसी यानी इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग कैंप। संघ में जो लोग प्रचारक बनते हैं उन्हें 3 साल की ऑफिसर ट्रेनिंग कैंप की ट्रेनिंग पूरी करनी पड़ती है। इसमें आखिरी साल की ट्रेनिंग नागपुर में RSS के हेडक्वार्टर में होती है। जो लोग इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग कैंप में शामिल होते हैं वो शाखा प्रमुख बन सकते हैं।
इंटरेस्टिंग है ना, पहले तो शिशु यानी जो 6 साल से छोटा, भारत की कोई भी संगठना उनके पीछे नहीं है, किंतु संघ में शिशु स्वयंसेवक भी वो संघ का यूनिफॉर्म पहन के शाखा में उत्सव के दिन जाता है। अदरवाइज 6 साल का बच्चा शिशु, फिर 13 साल 14 साल तक का बाल, यह शाखा में इनको स्पेशली इन पर ध्यान दिया जाता है। उनको कहानियाँ राष्ट्रभक्ति की सुनाना, योगासन सिखाना, उनको संघ के राष्ट्रभक्ति के गीत सिखाना, उन पर अच्छा संस्कार करना, ये संस्कार खेल में रुचि पैदा करना, अच्छे अच्छे सुभाषित और श्लोक का पठन उनसे करवा लेना। तो संघ की फ्रॉम the beginning संघ ने इनको ही टारगेट किया है।
नागपुर में विजयदशमी के उत्सव से पहले ऐसे ही कई कैंप चल रहे थे, जिसके बाद इस कैंप में शामिल बच्चे संघ का घोषवाद कर रहे हैं, परेड निकाल रहे हैं, ड्रिल कर रहे हैं। mohan bhagwat खुद इन प्रोग्राम्स में शामिल हो रहे हैं। कोरोना के बाद पहली बार बड़े पैमाने पर संघ का विजयदशमी उत्सव हो रहा है, इसलिए नौजवान भी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं।
वैसे प्रतिवर्ष नए स्वयंसेवक आते ही है ऐसे उत्सव में, लेकिन इस बार थोड़ी अधिक संख्या में है और वो यहाँ पर आ रहे हैं, लेकिन इसके पहले उन्होंने अपने शाखा में, नगरों में अभ्यास किया है। कोई ना कोई छोटे कार्यक्रम तो इन समय में भी चलते रहे, तो एकदम नए नहीं है, लेकिन इस कार्यक्रम के लिए नए हैं।
युवाओं का आकर्षण ज्यादा दिख रहा है।
हाँ, स्वाभाविक, वो संघ में हमेशा ही रहता है। कई सारे नए स्वयंसेवक जुड़े हैं और बीच के कुछ वर्षों में शारीरिक अभ्यास और ये सारे उत्सवों का क्रम प्राप्त नहीं हुआ था सबको, तो इसलिए और अधिक उत्साह है सब लोगों को।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।